डावला निवाशी व्यक्ति से फोन पर फिरोती मांगने के मामले में दो आरोपी गिरपतार पुछताज के लिए दो दिन के पुलिस रिमांट पर लिया गया गाउं डावला निवाशी एक वेक्ति से फोन पर दमकी देकर फिरोती मांगने के मामले में कारवाई करते हुए पुलिस की एक टीम दोवारा दो आरोपियों को गिर्पतार किया गया है मामले की जानकारी देते हुए थाना परबंदक सुन्दरपाल ने बताया कि अनुप निवाशी गाउं डावला ने सिकायद देते हुए बताया था कि 20 अपरेल को उसके मॉबाईल फोन पर एक नंबर से फोन आया जिसमें वह बोल रहा था कि वह कपिल गैंग का सूटर बोल रहा है उसने 15 लाख की प्रोती की मांग की और नहीं देने की सूरत में उसे वह उसके परिवार को जान से मारने की दम की दी सिकायद पर कारवाई करते हुए आरोपियों के खिलाफ वे आपरादिक मामला दर्ज किया गया उन्होंने बताया कि ठाने में तैनाद साहिक उपने रिक्षक कुलबिस्टिंग के ने तरतों में पुलिस की एक टीम दुआरा आरोपियों को गरिपतार किया गया टीम दुआरा गुप छूचना के आदार पर कारवाई करते हुए आरोपियों को गाउडावला से काबू किया गया आरोपियों की पहचान मंदी पुयप प्रिंच निवाशी गाउडावला के तोर पर की गयी आरोपियों ने प्रार्थमिक पुष्टाज में मामले का खुलासा किया दोनों को अदालत जड़ जड़ में पेश किया गया जहां से दोनों आरोपियों को पुष्टाज के लिए एक दिन के पुलिस रिमांड पर लिया गया मामले की आगामेजाद परताल जारी है